नमस्कार प्रिय साथियों, मैं अनुराग तिवारी आप सभी का आपके अपने YouTube channel career maker पर स्वागत करता हूं। आइए आज की Current Affair की बात चाय के साथ के इस सेशन पे आज 20 तारीख की सुबह हम सभी एकत्रित हुए हैं, तो आइए शुरू करते हैं। आज की शुरुआत पूर्व राष्ट्रपति और मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम के इस कोट के साथ करते हैं कि यदि किसी देश को भ्रष्टाचार मुक्त होना है और सुंदर दिमागों का देश बनना है तो मुझे दृढ़ता से लगता है कि तीन प्रमुख सामाजिक सदस्य हैं जो एक अंतर ला सकते हैं। ये हमारे सामाजिक सदस्य हैं, अर्थात हमारे समाज में रहते हैं, आपके पिता, आपकी माता और आपके शिक्षक। इन तीनों का बहुत विशिष्ट योगदान है इस, इस पूरे देश को सुंदर बनाने में और भ्रष्टाचार मुक्त बनाने में, जिसके लिए गोस्वामी तुलसीदास ने लिखा कि मात पिता और गुरु की वाणी बिनह विचार करे हित जानी, अर्थात माता पिता और गुरु की वाणी को सदैव पालन करना चाहिए, उस बारे में विचार नहीं करना चाहिए कि उन्होंने क्या कहा है, क्योंकि अगर आपके लिए उन्होंने कुछ कहा है तो वो सदैव आपके हित के लिए ही कहा होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन को। भारत किस देश के साथ एक्सरसाइज टाइगर ट्रायम्फ 24 का आयोजन कर रहा है? टाइगर ट्रायम्फ 24 का आयोजन जो है वो भारत कर रहा है। भारत की तीनों सेनाएं और अमेरिका की तीनों सेनाओं के मध्य ये एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा USA, United States of America के साथ टाइगर ट्रायम्फ 24 का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। आइए देखते हैं इसके बारे में। टाइगर ट्रायम्फ 24 के जो मुख्य आकर्षण है वो भारत अमेरिका के बीच स्थापित भागीदारी के अनुरूप है और ये द्विपक्षीय त्रिसेवा मानवीय सहायता, त्रिसेवा मानवीय सहायता और आपदा राहत का एक सैन्य अभ्यास है, जिसमें भारतीय नौसेना के अभिन्न हेलीकॉप्टर और लैंडिंग क्राफ्ट के साथ जहाज, भारतीय नौसेना के विमान, भारतीय थल सेना के जवान और वाहन और भारत भारतीय वायुसेना के विमान और हेलीकॉप्टर के साथ साथ rapid action medical team, rapid action medical team RMT इस सैन्य अभ्यास में भाग लेंगे, जिसमें अमेरिका का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व अमेरिकी नौसेना के जहाज़ों द्वारा किया जा रहा है, जिसमें अमेरिकी मरीन कोर और अमेरिकी थल सेना के सैनिक भी शामिल होंगे। कुल मिला के ये मानवीय सहायता के लिए और एसडीआर के लिए एक संयुक्त उपक्रम है जो भारत और अमेरिका के दोनों देशों की सेनाओं के बीच चल रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में digital platform Trinetra app 2.0 को किस राज्य की पुलिस ने लॉन्च किया है? इसके पहले त्रिनेत्र 1.0 आया था, यह त्रिनेत्र का पहला जो वर्जन आया था उसे भी लॉन्च किया था किसने? उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च किया था। और अभी इस बार त्रिनेत्र 2.0 के एक नया ऐप आया है जिसमें लगभग 9000 से ज़्यादा अपराधियों का पूरा वर्णन है। मतलब अगर वो कहीं दूसरी जगह भाग रहे हैं तो आप अपने मोबाइल में देख के ये पता कर सकते हैं कि फलाना व्यक्ति कौन से नंबर का अपराधी है या उसके खिलाफ किन किन थानों में कौन कौन से चार्ज जो हैं या अपराध क्रमांक दर्ज हैं। ठीक है, तो इसके लिए ज़रूरी ये है, इसका जो वर्जन है वो एंड्रॉयड और ओएस, विंडोज़ एंड्रॉयड और ऑपरेटिंग सिस्टम मैक या एप्पल एंड्रॉयड के वर्जन पे भी इसे लॉन्च किया गया है। और सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि ये जो ऐप है वो सब इंस्पेक्टर लेवल से ऊपर के अधिकारियों में चलेगा, उसके नीचे के अधिकारियों में ये नहीं दिया जाएगा। चलिए आइए देखते हैं इसके बारे में। यूपी पुलिस ने artificial intelligence based tool chat GPT की तर्ज पर क्राइम जीपीटी तैयार किया है, जिसमें 9.32 लाख से ज़्यादा अपराधियों की कुंडली जो है एक क्लिक पर उपलब्ध होगी। डीजीपी प्रशांत कुमार ने ऐप त्रिनेत्र 2.0 को लॉन्च करते हुए यह जानकारी दी है और डीजीपी ने बताया है कि इस ऐप के जरिए लोकसभा चुनाव में पुलिसकर्मी आसानी से चेकिंग कर सकेंगे। इंस्पेक्टर और उसके ऊपर के अधिकारी इसका इस्तेमाल कर सकेंगे, अर्थात उसके नीचे वालों को ये नहीं मिलेगा। ये जो है एंड्रॉयड और आईओएस मोबाइल फ़ोन में ऐप के रूप में और कंप्यूटर पर वेब डैशबोर्ड के माध्यम से संचालित किया जा सकेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, और इसमें आपकी क्राइम हिस्ट्री उसकी दिखेगी, एफआईआर डिटेल दिखेगी, इंटेरोगेशन की रिपोर्ट्स क्या हैं, उसके ऑडियो दिखेंगे, उसके फोटोग्राफ्स दिखेंगे, उसमें जो इनाम है वो आपको दिखेगा, कब जेल में रहा, कब जेल में इन हुआ, कब जेल से आउट हुआ, इसकी डिटेल है। उसमें अगर कोई सर्जरी हुई है तो वो सीजर डिटेल रहेंगे। इन सभी को क्या किया गया है, डिजिटलाइज्ड किया गया है। ये सागर, ये सारा जो है एक डेटा के रूप में इस त्रिनेत्र 2.0 ऐप पे संग्रहित है और ये आगे चल के चुनावों के लिए बड़ी महत्वपूर्ण तरीके से इसे प्रस्तुत किया जाएगा और इसके माध्यम से पुलिस को एक सुविधा रहेगी कि वो किसी भी अपराधी को बहुत जल्द, बहुत जल्द और एक सुचारूपूर्ण ढंग से पकड़ सकेगी। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये डीजीपी प्रशांत कुमार है जिन्होंने इस ऐप को लॉन्च किया है। आइए देखते हैं, हाल ही में याउंडे डिक्लेरेशन चर्चा में था और यह निम्न में से किससे संबंधित है? तो याउंडे डिक्लेरेशन जो है ये आपको याद रखना है कि अफ्रीका में बहुत सारी महामारियां हैं जिनमें से एक महामारी है मलेरिया। ठीक है, तो अफ्रीका में मलेरिया रोग की रोकथाम के लिए, मलेरिया रोग की रोकथाम के लिए ये एक समिट हुई थी, ठीक है ना, एक समिति बनी थी और उस समिति के सुझाव पर ये एक डिक्लेरेशन आया था जिसे कहा गया था याउंडे डिक्लेरेशन। ठीक है ना, तो ये अफ्रीका में मलेरिया की रोकथाम के लिए जो है वो याउंडे डिक्लेरेशन लाया गया था। तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा मलेरिया रोग। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं।
याउंडे घोषणा ने मलेरिया के खिलाफ लड़ाई में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर चिन्हित किया है और 11 अफ्रीकी देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों ने मलेरिया से होने वाली मौतों को समाप्त करने का संकल्प लिया है। वैश्विक स्तर पर मलेरिया के मामलों की कुल संख्या 2020 में 233 मिलियन से बढ़ के 2022 में दो सौ उनचास मिलियन अर्थात 16 मिलियन मृत्यु ज़्यादा हुई हैं। ठीक है, तो इसमें ये सारी चीज़ें जो हैं किसके खिलाफ हो रही हैं? याउंडे डिक्लेरेशन में मलेरिया के खिलाफ हो रही हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। कोटक महिंद्रा बैंक ने वन कोटक का ग्रुप प्रेसिडेंट किसे नियुक्त किया है? कोटक महिंद्रा ग्रुप ने अभी हाल ही में कोटक वन कोटक ग्रुप का प्रेसिडेंट नियुक्त किया है किसको? जयदीप हंसराज को। किसको नियुक्त किया है? जयदीप हंसराज को नियुक्त किया है। आइए इनके बारे में देख लेते हैं। कोटक महिंद्रा ने कोटक सिक्योरिटीज के वर्तमान एमडी और सीईओ जयदीप हंसराज को 1 अप्रैल 2024 से ग्रुप प्रेसिडेंट वन कोटक नियुक्त किया है। ठीक है ना, ये जो है, ये फोटो आपको जो दिख रही है ये किसकी है? जयदीप हंसराज जी की है। ठीक है ना, जयदीप हंसराज जी की है। और ये अभी घोषणा हुई है, ये जो प्रभार संभालेंगे वो कब से संभालेंगे? 1 अप्रैल से संभालेंगे। वन कोटक ग्रुप की जो पार्टनरशिप है, ये वन कोटक, वन कोटक ग्रुप की जो ऑनरशिप है वो इनके पास कब से आएगी? 1 अप्रैल 2024 से आएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकॉन के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकॉन के रूप में अभी इन्होंने पैरालंपिक में पदक जीतने वाली दिव्यांग शीतल देवी, जो क्या करती हैं, एक धनुष इसको कहना चाहिए, ये एक महिला तीरंदाज हैं, आर्चरी इनका मेन वो है, तो ये एक तीरंदाजी करती हैं और इन्होंने अभी पैरालंपिक में पदक भी जीता है, पैरालंपिक में पदक विजेता रही हैं। ठीक है, तो शीतल देवी को इन्होंने अभी बनाया है। आइए इनके बारे में देखते हैं। 16 मार्च 2024 को सुश्री शीतल देवी को भारत निर्वाचन आयोग की राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकॉन घोषित की गई हैं और ये पैरा तीरंदाज और अर्जुन पुरस्कार विजेता शीतल देवी हैं। ठीक है ना, तो आपको ये याद रखना है कि ये कब हुआ है, 16 मार्च 2024 को राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकॉन किसे बनाया गया है? भारत की प्रसिद्ध पैरा तीरंदाज और अर्जुन पुरस्कार विजेता सुश्री शीतल देवी को बनाया गया है। आइए, ये हैं शीतल देवी जी। ठीक है ना, ये देखिए इनकी आर्चरी है, ये धनुष है और इस पर ये निशाना लगा रही हैं। ठीक है, चलिए।
ये देखिए, इनके दोनों हाथ नहीं हैं, ये हाथ जो हैं वो नहीं हैं। आप यहाँ से देखें तो ये इनकी थाई है और ये पैर से निशाना लगा रही हैं। इन्होंने अपना धनुष जो है वो पैर से पकड़ा हुआ है और उस पैर से निशाना लगा रही हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। इनके हाथ नहीं, ये पैर से निशाना लगाती हैं और उसमें भी इन्होंने मेडल्स जीते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन छह है कि हाल ही में चर्चा में रहा कोविंद समिति निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये जो कोविंद समिति है ये भारत के पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद, रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में एक समिति का निर्माण हुआ था और उसने एक पूरी रिपोर्ट प्रस्तुत की है, ठीक है ना। और उसका जो मेन मोटो है राष्ट्रपति जी का, वो जो इनकी समिति बनाई गई थी उसका मेन जो लक्ष्य था वो था वन नेशन वन इलेक्शन। क्या था? वन नेशन वन इलेक्शन, अर्थात एक देश एक चुनाव, ठीक है ना। जिसमें पैंसठ के आसपास जो टोटल दल हैं उसमें से पैंतालीस के आसपास ने इसमें सहमति की है, दस बारह जो अन्य हैं उन्होंने इस पे असहमति जताई है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। तो ये एक साथ चुनाव पर आधारित है, ठीक है ना। वन नेशन वन इलेक्शन इसका मुख्य मोटो रहा है। आइए देखते हैं, वन नेशन वन इलेक्शन पर विचार के लिए बनाई गई पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में कमेटी ने गुरुवार 14 मार्च को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। 18,626 पेजों की ये जो रिपोर्ट है इसमें कहा गया है कि पैनल का गठन जो है वो 2 सितंबर 2023 को किया गया था और स्टेक होल्डर्स एक्सपर्ट से चर्चा के बाद 201 दिन की रिसर्च का नतीजा है, जिसमें बासठ पार्टियों से संपर्क साधा गया था, जिनमें से सैंतालीस ने जवाब दिया है। बत्तीस पार्टियों ने एक साथ चुनाव कराने का समर्थन दिया है, जबकि पंद्रह पार्टियों ने इसका विरोध किया है और पंद्रह पार्टियों ने इसका जवाब अभी नहीं दिया है। कांग्रेस, आप, बसपा और सीपीआईएम ने इसका विरोध किया है, जबकि भाजपा और नेशनल पीपुल्स पार्टी ने इसका समर्थन किया है, ठीक है ना। इसके अलावा हाई कोर्ट के नौ पूर्व मुख्य न्यायाधीशों ने इसका समर्थन किया है, जबकि तीन मुख्य न्यायाधीशों ने इसका विरोध किया है और एक चुनाव के प्रस्ताव का इन्होंने विरोध किया है। तो लगभग स्थिति यह है कि दो गुने से ज़्यादा, मतलब बत्तीस ने कह दिया है हाँ और पंद्रह बोल रही हैं, तो दो अनुपात एक का अनुपात यहाँ पे चल रहा है। लेकिन अगर मुख्य न्यायाधीशों की तुलना की जाए तो नौ ने समर्थन किया है और तीन ने उसको विरोध किया है, तो वो एक बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। देखते हैं इसका आगे क्या होता है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हाल ही में हुए रूसी राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? आपको ये पता होगा कि बहुत लंबे समय से, लगभग 1999 से जो है, 1999 से व्लादिमीर पुतिन जो है वो लगातार इस देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति रहे आए हैं और जो भी उनके विरोधी हुए हैं उनको उन्होंने या कि ख़त्म करवा दिया है या कि उनका पता ही नहीं चला, ठीक है। तो एक तरीके से वहाँ पे वो बिल्कुल स्थायी रूप से काबिज हैं और व्लादिमीर पुतिन का ये चुनाव महत्वपूर्ण रहा है और उनके विरोध में वो तीन लोग खड़े थे जो उन्हीं के समर्थक भी रहे हैं। तो एक तरीके से ये बिल्कुल ऐसा चुनाव था कि मैं ही राजा और मैं ही प्रजा, ठीक है। तो व्लादिमीर पुतिन ने ही जीता है इसको, आप इसे याद रखेंगे, ठीक है। ये बीती 15 मार्च से राष्ट्रपति के चुनाव, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है, लगातार 1999 से वही राष्ट्रपति हैं। चलिए, कौन सा भारतीय शहर दुनिया का सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र बनकर उभरा है? तो इसका जो आंसर है वो है बेगूसराय। क्या है इसका आंसर? बेगूसराय। तो बेगूसराय जो है इसके सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र बनकर उभरा है। आइए इसके बारे में देखते हैं। छठी वार्षिक विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट अर्थात आईक्यू एयर द्वारा जारी छठी वार्षिक विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार भारत 2023 में दुनिया के शीर्ष तीन सबसे प्रदूषित देशों में से एक है और इसमें बेगूसराय विश्व स्तर पर सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र बनके उभरा है। आपको ये याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में एफएसएसएआई द्वारा भारत में कितनी जेलों को ईट राइट कैंपस के रूप में प्रमाणित किया गया है? इसका आंसर कल मैंने बताया था कि 100 है, ठीक है ना। और ये जो डाटा है काफ़ी दो तीन बार हो चुका, तो इसको आप याद रखिएगा। प्रभा वर्मा को किस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अभी हाल ही में प्रभा वर्मा को, ठीक है ना, स्वास्तिकम रौद्रा, स्वास्तिकम रौद्रा के लिए क्या दिया गया है? सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। और सरस्वती सम्मान जो है वो कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन देता है। कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन देता है। और इस इनाम के तहत वाग्देवी अर्थात सरस्वती की एक मूर्ति दी जाती है, वाग्देवी की मूर्ति, और तीन लाख रुपए, तीन लाख रुपए जो है वो दिए जाते हैं। ये आपको याद रखना है। आइए देख लेते हैं। ओम के के बिरला फाउंडेशन ने प्रसिद्ध कवि और साहित्यकार प्रभा वर्मा को उनके उपन्यास रौद्र सात्विकम, रौद्र सात्विकम के लिए तैंतीसवें सरस्वती सम्मान से चुना है। और ये मलयालम भाषा में लिखा गया है। किस भाषा में लिखा गया है? मलयालम भाषा में लिखा गया है रौद्र सात्विकम, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है, ठीक है। और ये भी याद रखना है कि सरस्वती सम्मान पुरस्कार विजेता का चयन सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति अर्जुन कुमार सीकरी की अध्यक्षता वाली चयन समिति द्वारा किया गया है। ये आपको याद रखना है। चलिए अगला देखते हैं।
हाँ, अब आपको ये बताना है, ये पिछले प्रश्न का कल का क्वेश्चन था ये कि हाल ही में मतदान प्रक्रिया की जानकारी के लिए किसने ईसीआई के साथ, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ साझेदारी की है। ये मैंने परसों की क्लास में बताया था, इसका आंसर है गूगल। आप लोगों में से केवल एक व्यक्ति रेणु सेन ने इसका सही आंसर दिया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि हाल ही में किस देश के खिलाड़ी मैथ्यू वेड ने प्रथम श्रेणी क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। इसका आंसर आपको आज वाले सेक्शन जो आएगा उसमें कमेंट सेक्शन पे जाएं और उसे ज़रूर दें। ठीक है, तो यहाँ तक हमारी क्लास थी। अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।